दोस्तों STUDY91 में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आप सभी के समक्ष मैं लेकर हाजिर हूं 17 जून के सबसे महत्वपूर्ण Current Affairs के प्रश्नों को। तो चलिए देखते हैं दोस्तों कि कौन-कौन से प्रश्न हमारे लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट है जो कि दिए गए हैं। ध्यान दीजिएगा, STUDY91 के इस प्लेटफॉर्म पर कई सारे ऑनलाइन कोर्स चल रहे हैं, जिसमें हमारा सबसे नया बैच जो चल रहा है वो यूपी पीईटी परीक्षा के लिए दोस्तों बैच आ चुका है। तो अगर आपने नहीं ज्वाइन किया तो एक मौका STUDY91 को दीजिए और आइए हमारे साथ अपनी तैयारी को आगे बढ़ाइए। ठीक है, पहला सवाल है आपकी स्क्रीन पर, सोच समझ के जवाब दीजिएगा। सवाल करा है कि PM मोदी ने महाराष्ट्र में पुणे के पास देहू नामक स्थान पे, कहां पर? पुणे के पास देहू नामक स्थान पर किस संत के नाम पर एक मंदिर का उद्घाटन किया है? ध्यान दीजिएगा, मोदी जी ने उद्घाटन किया है, मतलब कोई बड़ी बात होगी। ठीक है, तो याद रखिएगा यहां पर उद्घाटन किया गया दोस्तों संत तुकाराम के मंदिर का। और किसने किया उद्घाटन? तो याद रखिएगा PM मोदी जी ने उद्घाटन किया। इसके ठीक पहले दोस्तों आपने नाम सुना होगा संत कबीर जी के एक जो है नाम पर अनुसंधान संस्थान बनाया जा रहा है और एक म्यूजियम टाइप का बनाया जा रहा है दोस्तों। ये आपके संत कबीर नगर में जो जगह है मगहर, जहां पे कबीरदास जी की मृत्यु हुई थी, ये वहीं पर दोस्तों बनाया जा रहा है। और इसकी शुरुआत किसने किया दोस्तों? तो इसको अभी स्टार्ट किया है, किया गया उद्घाटन इसका किया गया है राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी के द्वारा। ठीक है, रामनाथ कोविंद ने इसका उद्घाटन किया है। ठीक है, कुछ दिन पहले के दोस्तों अगर मैं मूर्ति या मंदिर की बात करूं तो कुछ दिन पहले आपने पढ़ा होगा संत रामानुजाचार्य के प्रतिमा के बारे में। ठीक है, संत रामानुजाचार्य के प्रतिमा के बारे में पढ़ा होगा दोस्तों। और ये प्रतिमा दोस्तों 216 फीट ऊंची प्रतिमा है, जो कि कहां बनाई गई है? ये हैदराबाद में बनाई गई है। हैदराबाद, हैदराबाद के दोस्तों तेलंगाना, हैदराबाद जो है दोस्तों तेलंगाना का हैदराबाद, याद रखिएगा राजधानी है, वहां पर यह बनाई गई। ठीक है, जिसे हम स्टैचू ऑफ क्या बोलते हैं, इक्वालिटी, इक्वालिटी, इसे इस मूर्ति को क्या कहा जा रहा था दोस्तों? स्टैचू ऑफ इक्वालिटी का नाम दिया गया है। तो यह भी आप ध्यान देंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। आगे लिख रहा दोस्तों, अच्छा आगे नहीं, अभी इसी में थोड़ी सी बातें और मैं आपको बता दूं। अगर मैं आपसे कहूं संत तुकाराम जी के बारे में कि यह किस संप्रदाय से बिलोंग करते थे, तो इनका संप्रदाय काफी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, याद रखिएगा आपने नाम सुना होगा वारकरी संप्रदाय का। किसका? वारकरी संप्रदाय का। यह वारकरी संप्रदाय से बिलोंग करते थे। ठीक है, तो यहां पर आपका उत्तर हो जाएगा 3 नंबर, इसको ध्यान दीजिएगा। ठीक है, यह वारकरी संप्रदाय के संत थे और सारी बातें दोस्तों यहां पर लिखा गया है, आप चाहें तो इसे पढ़ सकते हैं। मैं आपको लेकर चलता हूं दोस्तों आर्ट एंड कल्चर के ऐसे सवालों पर जो Current Affairs में चर्चा में रहे हैं, जरा उन सवालों को सुनिए। ठीक है, लेकिन आप PM मोदी ने महाराष्ट्र में पुणे के पास देहू नामक स्थान पे जो मंदिर का उद्घाटन किया, यह मंदिर संत तुकाराम जी के नाम पर आधारित का मंदिर है, याद रखिएगा। ठीक है, हाल ही में किस राज्य में सिरुई लिली महोत्सव का चौथा संस्करण शुरू किया गया? सिरुई लिली महोत्सव का चौथा संस्करण दोस्तों ये मणिपुर में स्टार्ट किया गया। इसके पहले मणिपुर में एक कचाई लेमन फेस्टिवल का भी आयोजन किया गया था। किसका? याद रखेगा Kachai lemon festival, Kachai Kachai lemon festival दोस्तों इसका आयोजन कहाँ पे किया गया था? इसका आयोजन भी मणिपुर में हुआ था। लिख रहा किस राज्य के राखीगढ़ी में 5000 साल पुरानी ज्वेलरी की फैक्ट्री मिली है? तो ये हरियाणा में पड़ता है राखीगढ़ी। लिख रहा है किस राज्य के रामपुर में भारत का पहला अमृत सरोवर स्थापित किया जा रहा है? तो याद रखें दोस्तों हरियाणा नहीं है, ये रामपुर मैंने चेक किया, ये रामपुर आपके उत्तर प्रदेश में, हरियाणा में नहीं है। ये रामपुर कहाँ है? उत्तर प्रदेश में। लिख रहा है रोक लोक प्रशासन 2020 में उत्कृष्टता के लिए पीएम पुरस्कार हेतु किसका चयन किया गया है? तो उड़ान योजना का चयन किया गया है। और दोस्तों आज के करंट अफेयर में तो शामिल नहीं कर पाया मैं, लेकिन दोस्तों उड़ान योजना का एक बार फिर से क्या मनाया जा रहा है, उद्घाटन समारोह चल रहा है इसका, ये भी याद रखेगा क्योंकि अभी इस योजना के I think चार साल पूरे हुए हैं। ठीक है, लिख रहा है कि हाल ही में किस स्थान पर कई महापाषाण काल के पत्थर और घड़ों के प्रमाण मिले हैं? तो यह प्रमाण दोस्तों असम राज्य में मिला है। कहां पर? असम में। वैसे इस तरह के महापाषाण काल के जो खंड हैं ये हमें पुराने समय में कर्नाटक से मिले थे, लेकिन अभी ये असम से मिले हैं, तो आपका लेटेस्ट सवाल बन सकता है। हाल ही में माधवपुर घेड़े घेड़ मेले का आयोजन कहां पे किया गया? तो माधवपुर घेड़ मेला का आयोजन अभी कहां पे किया गया? गुजरात में। जबकि याद रखेगा काला घोड़ा महोत्सव का आयोजन कहां पे किया जाता है? महाराष्ट्र में। अगर आपसे पूछे काला घोड़ा महोत्सव, काला घोड़ा घोड़ा महोत्सव, तो बताएगा दोस्तों ये काला घोड़ा महोत्सव मनाया जाता है कहां पर? महाराष्ट्र में मनाया जाता है। ठीक है, ये भी आप ध्यान रखेंगे। आगे देखिए, करा हाल ही में किस राज्य में सरहुल महोत्सव मनाया गया? तो ये झारखंड राज्य में मनाया गया। करा देश के प्रमुख मंदिरों और तीर्थ स्थलों के ऑनलाइन दर्शन हेतु टेम्पल 360 का उद्घाटन किसने किया? तो संस्कृति मंत्रालय की तरफ से किया गया इस टेम्पल 360 का उद्घाटन। ठीक है, इसको भी याद रखेगा। लिख रहा है कि हाल ही में किस राज्य में गणगौर उत्सव मनाया गया? तो भगवान शिव पार्वती के विवाह के रूप में गणगौर उत्सव मनाया जाता है और यह अभी राजस्थान में मनाया गया। ठीक है, तो उत्सव महोत्सव के जब जब सवाल आते हैं तब तब मैं दोस्तों इस तरह के लिस्ट को अपडेट करके आपको देता हूं। चलिए आगे बढ़ते हैं। कह रहा भारत का दूसरा सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता देश कौन सा बना? सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता दोस्तों देश कौन सा बना है? तो दोस्तों दूसरा लिख रहा है ना, दूसरा ध्यान दीजिएगा, दूसरा सबसे बड़ा। तो नंबर एक पर देखिए कौन सा है, याद रखिएगा इराक नंबर वन पर है, जिससे हम सबसे ज्यादा तेल परचेज करते हैं। और नंबर दो पर दोस्तों कौन है? तो याद रखिएगा नंबर दो पर रूस है और नंबर तीन पर दोस्तों सऊदी अरब देश है। ठीक है, तो याद रखिएगा संयुक्त अरब अमीरात दोस्तों एक गलत दिया है यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पे नहीं होगा, तो इसको याद रखेगा पहला, दूसरा और तीसरा स्थान। और अगर हम बात करें दोस्तों आयातक देशों के बारे में कि याद रखिएगा तेल का सबसे ज्यादा आयात कौन करता है, ठीक है, तो याद रखिएगा नंबर वन पर दोस्तों यहाँ पर कौन है, यहाँ पर नंबर वन पर आयात करता है दोस्तों यूएसए यानी अमेरिका, नंबर दो पर दोस्तों चीन है और भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा तेल आयातक देश बन चुका है। ठीक है, और भारत जो सबसे ज्यादा तेल खरीदता है वह इराक से खरीदता है, नंबर दो पर रूस है। ऐसा कब हुआ? अभी दोस्तों रूस और यूक्रेन की लड़ाई चल रही थी तो रूस ने बहुत ज्यादा डिस्काउंट रेट पर दोस्तों भारत को कच्चे तेल ऑफर किए थे, जिसके बाद भारत ने जो है रूस से कच्चे तेल लेना भी शुरू कर दिया, ठीक है। और इस वजह से दोस्तों ऐसा हुआ है, इसको ध्यान रखिएगा। हाँ, पहली बार दोस्तों ऐसा हुआ है कि आ, समुद्री रास्ते से कच्चे तेल जो लिए जा रहे हैं इसका आंकड़ा रूस ने फाइव परसेंट का आंकड़ा भी क्रॉस किया है। ये सब छोटी-छोटी बातें हैं, आप चाहें तो आगे यहाँ पे रीड भी कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको ध्यान दीजिएगा और आराम से आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है। लेकिन अब भारतीय रिफाइनरी ने मई में लगभग 25 मिलियन बैरल रूसी तेल खरीदा, ठीक है, जो कि उनके आयात का 16% से अधिक था दोस्तों। ये सब ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए हम लोग पढ़ते हैं दोस्तों, इंटरनेशनल न्यूज की बातें कर लेते हैं कि देश विदेश की खबरों में कौन-कौन से प्रश्न हाल फिलहाल में दोस्तों Current Affairs में चर्चा में रहा है, वो देखिए। तो पहला ही हो गया कि भारत का दूसरा सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता देश कौन बना है, तो नंबर एक पर दोस्तों इराक है और नंबर दो पर रूस देश है, याद रखेगा। दुनिया की दूसरी सबसे लंबे समय तक राज करने वाली राजशाही का खिताब अब किसके नाम हो गया है, तो याद रखेगा महारानी, इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ के नाम दोस्तों हो गया है, क्योंकि इनका भी बहत्तर साल का कालक्रम पूरा हो रहा है, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने बहुभाषावाद पर पहली बार किस भाषा का उल्लेख किया है, तो पहली बार दोस्तों हिंदी भाषा का उल्लेख किया गया। 2018 में एक प्रोजेक्ट चलाया गया था भारत सरकार की तरफ से, जिसको UN at the rate Hindi के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और आज सफलता मिल गई है जब बहुभाषावाद पर हिंदी की बात की गई है। यूक्रेन में रूसी सेना द्वारा अधिकारों के उल्लंघन के आरोप के कारण संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद ने, यानी United Nation Human Right Council, ठीक है, यूएनएचआरसी ने रूस का निलंबन कर दिया, ठीक है। इस लिस्ट से रूस बाहर हो गया है और रूस के जगह पर एक नए देश को जोड़ा गया है जिसका नाम है चेक गणराज्य, तो इसको भी याद रखेगा। चांद का दुनिया का सबसे बड़ा नक्शा किसने बनाया है, तो एक अनुपाते पच्चीस लाख के पैमाने पर दोस्तों नक्शा तैयार किया गया है, जो कि चांद पर अगर शोध करने के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होगा। ये नक्शा दोस्तों चीन ने बनाया है, इसके पहले नासा ने जारी किया था, अमेरिका ने, और अब सबसे बड़ा नक्शा चीन ने जारी किया है। हाल ही में किस किन देशों को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में 2023-24 के लिए लाया जा रहा है, तो पांच देश इसके अस्थायी सूची से हटने वाले हैं, ठीक है, रिटायर हो रहे हैं। और जो पांच नए देश आ रहे हैं उनमें कौन-कौन सा है दोस्तों, तो उसमें आपका देश है इक्वाडोर देश है, जापान देश है, माल्टा देश है, स्विट्जरलैंड देश है और मोजाम्बिक देश है, ठीक है। पांच देश हैं, इन पांचों का नाम याद रखेगा। संयुक्त राष्ट्र ने तुर्की देश का नाम बदलकर किसके नाम पे कर दिया, तो तुर्की कर दिया दोस्तों, नाम पर नहीं, तुर्की देश के राष्ट्रपति ने दोस्तों अनुमोदन किया था यूएन में, तो अब यूएन ने उसको मान लिया है।
अब तुर्की देश को क्या कहा जाएगा? तुर्की कहा जाएगा, तुर्की, याद रखेगा। इजराइल और किस देश ने पहला अरब मुक्त व्यापार समझौता किया है? तो पहली बार तो दोस्तों इजराइल ने अरब के साथ ये समझौता किया। किसके साथ? संयुक्त अरब अमीरात के साथ ये समझौता हुआ है। किस देश ने हैंडगन के कारोबार को सीमित करने के लिए एक विधेयक पास किया? तो ये विधेयक दोस्तों कनाडा देश ने पास किया है, राजधानी इसकी ओटावा है, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए और सवाल देखिए। देखिए हाल फिलहाल के क्वेश्चन जब आप पढ़ते चलेंगे ना तो तैयारी और ज्यादा मजबूत हो पाएगी। आगे देखिए, लिख रहा है फिनलैंड में पावो नूरमी खेलों में जेवलिन थ्रो में गोल्ड मेडल दोस्तों किसने जीता है? ठीक है, बताइए जेवलिन थ्रो में दोस्तों गोल्ड मेडल किसने जीता? दोस्तों अगर मैं पिछले साल के टोक्यो ओलंपिक की बात करूं, किसकी बात करूं? टोक्यो ओलंपिक की बात करूं तो टोक्यो ओलंपिक में तो आपने देखा होगा कि पूरे दुनिया में दोस्तों हमारा झंडा फहराया था नीरज चोपड़ा ने। किसने फहराया था? नीरज चोपड़ा ने। नीरज चोपड़ा ने दोस्तों 7 अगस्त को, आपको पता होगा 7 अगस्त को यह जेवलिन थ्रो में दोस्तों गोल्ड मेडल जीता था, ठीक है, गोल्ड मेडल जीता था यहाँ पर सबसे ज्यादा दूरी तक भाला फेंककर। इसलिए 7 अगस्त को मनाया जाता है भारत के अंदर भाला फेंक दिवस। क्या मनाया जाता है? भाला, भाला फेंक दिवस के रूप में मनाया जाता है, इसको याद रखिएगा। मनाया जाता है क्या? अब मनाया जाएगा, पिछले साल मनाया गया और इस साल फिर से मनाया जाएगा, ठीक है। अच्छा, इन्होंने जो भाला फेंका था दोस्तों, इसमें जो गोल्ड मेडल जीता था, ये, ये दूरी कितनी थी? तो याद रखिएगा 87.39 क्या था दोस्तों? मीटर, ठीक है, याद रखिएगा इतने मीटर दोस्तों भाला फेंक करके इन्होंने रिकॉर्ड बनाया था, ठीक है। लेकिन दोस्तों अब इनका रिकॉर्ड दोस्तों इस खेल में तोड़ दिया किसने? ओलिवियर हेलेंडर ने। किसने? ओलिवियर हेलेंडर ने इनका रिकॉर्ड तोड़ दिया है। और याद रखिएगा 89.83 मीटर का एक नया रिकॉर्ड दोस्तों यहां सामने आया है। इसके पहले नीरज चोपड़ा ने भी अपना रिकॉर्ड तोड़ा था, ठीक है, उन्होंने भी दोस्तों 89 पॉइंट कुछ मीटर का दोस्तों रिकॉर्ड बनाया था, तो इसको भी आप याद रखेंगे, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों सत्तासी नवासी होगा आई थिंक, एक मिनट में देख लेता हूँ, सत्तासी अट्ठावन का रिकॉर्ड पिछले साल था, ये नवासी नहीं है, 87.58, वही मुझे कंफ्यूजन हो रहा था, ठीक है। ये पिछले बार का रिकॉर्ड था और ये दोस्तों ये ओलिवियर हेलेंडर ने दोस्तों जो नया रिकॉर्ड बनाया ये वाला रिकॉर्ड है 83 वाला। इसके पहले दोस्तों अभी इन्होंने भी, नीरज चोपड़ा ने भी अपना रिकॉर्ड बनाया, याद रखिएगा 88.07 का दोस्तों एक रिकॉर्ड इन्होंने बनाया है जो कि यहाँ पर देखिए दिया भी हुआ है, ठीक है। तो ये सारी बातें याद रखिएगा, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। बाकी सुमित अंतिल वगैरह की बात करें तो सुमित अंतिल क्या है दोस्तों, यह भी जेवलिन थ्रो प्लेयर हैं और जोहान स्वेटर भी दोस्तों जेवलिन थ्रो प्लेयर हैं। तो यहाँ पर नंबर वन स्थान किसका दोस्तों, जो गोल्ड मेडल जीता है वो कौन है? ओलिवर हैंडलर हैं। और नीरज चोपड़ा दोस्तों यहाँ पर कांस्य सॉरी नीरज चोपड़ा दोस्तों ये सिल्वर पदक इन्होंने जीता है, तो ये भी याद रखेगा। ये गेम जो था दोस्तों इसका आयोजन कहाँ पे हुआ था, तो लिख रहा है फिनलैंड में दोस्तों इसका आयोजन किया गया है। फिनलैंड की राजधानी हेलसिंकी है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
इसको पढ़ लीजिएगा। हम लोग आगे चढ़ते हैं और खेल से संबंधित जो अच्छे सवाल हैं जरा उन पर अपनी चर्चा करते हैं, ठीक है, क्योंकि वो सवाल हैं जो करंट अफेयर में हम लोगों को बार-बार मिले हैं। पहला सवाल याद रखेगा, फिनलैंड में दोस्तों इस खेल का आयोजन किया गया जिसमें गोल्ड मेडल किसने जीता है, किसमें, जेवलिन थ्रो में, तो नाम याद रखेगा ओलिवियर, ओलिवियर हेलेंडर, ठीक है, ओलिवियर हेलेंडर। ऐसा ही दोस्तों ओलिवियर जैसा नाम एक और मैं आपको याद दिला दूं, ठीक है, पियरे ओलिवियर गौरिंचस, याद आया आपको, Pierre, Pierre Olivier, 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 ठीक है, या ओलिवर गरेंचस, ठीक है, गौरिंचस नाम था दोस्तों, आपको पता होगा। इनको आईएमएफ का क्या बनाया गया दोस्तों, अर्थशास्त्री बनाया गया, ठीक है, आईएमएफ का अर्थशास्त्री बनाया गया कब, जब गीता गोपीनाथ यहां से हटी है ना, उसके बाद आईएमएफ के नए अर्थशास्त्री कौन बन गए हैं, तो मुख्य अर्थशास्त्री बने हैं पियरे ओलिवियर गौरिंचस। तो नाम मिलता जुलता है, मैंने कहा आपको दिखा दें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। लिख रहा है कि हाल ही में Azerbaijan Formula One Grand Prix किसने जीता है, इसे मैक्स वर्स्टापेन ने जीता है, जबकि इसके ठीक पहले मोनाको ग्रांड प्रिक्स हुआ था और उसे सर्जियो पेरेज ने जीता था, उसे भी याद रखेगा। हाल ही में खेलो इंडिया यूथ गेम्स का जो आयोजन किया गया वह हरियाणा में किया गया था और सबसे ज्यादा पदक, कुल एक सौ सैंतीस पदक दोस्तों हरियाणा ने जीता है, तो हरियाणा यहां पर नंबर एक पर है, नंबर दो पर महाराष्ट्र है, नंबर तीन पर कर्नाटक है, ठीक है। मेरे साथ बोलिए, बोलने का प्रयास करें, अगर आप चाहते हैं करंट अफेयर आपको भी याद हो जाए मेरी तरीके से, तो आप मेरे साथ बोलिए, कम से कम इस वाले स्लाइड पे बोला करिए, बाकी स्लाइड पे चुप हो जाया करिए, मन ही मन बोलिए, ठीक है, लेकिन बोलिए। भारत के चौहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने दोस्तों, तेलंगाना के रहने वाले हैं आलोक श्रीवास्तव जी, ठीक है, सॉरी राहुल श्रीवास्तव जी, राहुल श्रीवास्तव पी नाम है इनका, ठीक है, याद रखेगा, ये बने। हाल ही में आयोजित French Open tennis grand slam में महिला सिंगल का खिताब किसने जीता, तो इनका नाम है ईगा स्वितेक। क्या नाम है? ईगा स्वितेक, याद रखेगा। पुरुष हॉकी एशिया, एशिया कप हो रहा था, इसमें जापान को हरा करके भारत ने ब्रॉन्ज मेडल यानी कांस्य पदक जीत लिया है और इसमें गोल्ड मेडल किसने जीता है, तो दक्षिण कोरिया ने जीता है। अमित शाह ने किस स्थान पर ओलंपिक परिसर की स्थापना करने के लिए दोस्तों उद्घाटन किया है, ठीक है, जमीन वगैरह का, तो याद रखेगा ये अहमदाबाद में जो है बनाया गया। आईएसएसएफ जूनियर विश्व कप 2022 में भारतीय निशानेबाजों ने कुल 33 पदक जीते हैं और इसी के साथ भारत सर्वोच्च स्थान प्राप्त किया। हाल ही में पुरुष हॉकी एशिया कप बता दिया, जापान को हराया है। आईएसएसएफ विश्व कप में 10 मीटर एयर राइफल प्रतिस्पर्धा में भारत ने किसे हराकर गोल्ड मेडल जीता, तो याद रखेगा डेनमार्क को हरा करके भारत ने गोल्ड मेडल जीता है, ठीक है, तो इसे भी याद रखेंगे। चलिए अगले सवाल पर आते हैं। करा 2022 इंडोनेशिया मास्टर्स बैडमिंटन टूर्नामेंट में, किसमें, इंडोनेशिया मास्टर्स बैडमिंटन टूर्नामेंट में महिला सिंगल का खिताब दोस्तों किसने जीता है, ये आपको बताना है, ठीक है। अभी आपके पीसीएस वाली परीक्षा में दोस्तों ये सवाल आया था, पीसीएस वाले पेपर में सवाल आया था कि सैयद मोदी जो इंटरनेशनल जो आपका बैडमिंटन था, सैयद मोदी बैडमिंटन चैंपियनशिप चल रहा था दोस्तों, इसे किसने जीत लिया है, तो पीवी सिंधु ने जीता था, ये मैंने आपको पढ़ाया भी था, ठीक है। लेकिन यहाँ पर पीवी सिंधु का नाम नहीं है। यहाँ पर दोस्तों गोल्ड मेडल किसने जीता है, चेन यूफेई ने जीता है, ठीक है। चेन यूफेई जो चीन के रहने वाले हैं, इन्होंने जीता है दोस्तों, याद रखेगा महिला सिंगल्स का खिताब, ठीक है।
महिला महिला सिंगल का खिताब दोस्तों इन्होंने जीता है। इसी प्रकार से पुरुष सिंगल का खिताब किसने जीता है? तो याद रखिएगा पुरुष सिंगल का खिताब जीता है, नाम है विक्टर एक्सेल्सन ने, ठीक है, एक्सेल एक्सेल्सन ने, ठीक है, विक्टर एक्सेल्सन ने क्या किया दोस्तों, पुरुष सिंगल का खिताब जीता और चेन यूफेई ने महिला सिंगल का खिताब जीता, ठीक है। बैडमिंटन की बात कर ही रहे दोस्तों तो कुछ दिनों पहले आपने लक्ष्य सेन का नाम सुना होगा, लक्ष्य सेन, ठीक है। लक्ष्य सेन ने किसे हराकर अपना आ, सुपर 500 वाला खिताब जीता था? तो लोहकिन यू को हरा करके, ठीक है। याद रखेगा सुपर 500 का खिताब, सुपर 500 का खिताब किसने जीता था? तो याद रखेगा लक्ष्य सेन ने जीता था, लक्ष्य सेन ने जीता था। किसे हरा कर जीता था दोस्तों? तो याद रखेगा लोहकिन यू को, ठीक है, लोह किन किन यू को हरा करके दोस्तों ये खिताब जीता था, ठीक है। बाकी आगे आइए और चीजों को पढ़ सकते हैं। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? चेन यूफेई हो जाएगा, ये आप याद रखिएगा। एक दो चीजें और याद रख सकते हैं। पुरुष एकल बताई दिया विक्टर एक्सेल्सन ने जीता है, महिला एकल चेन यूफेई ने जीता है। पुरुष युगल का खिताब दोस्तों ये फजर अल्फियन ने और मोहम्मद रियान ने जीता है, जबकि महिला युगल का खिताब चेन किंग चेन ने और जिया इफान ने जीता है। मिश्रित युगल का खिताब दोस्तों झेम सिवेई और हुआंग याकिंग ने जीता है, ठीक है। तो इतना ज्यादा आपको नहीं जानना है, कम से कम पुरुष सिंगल्स और महिला सिंगल आप याद रखिए, ये आपके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये विक्टर एक्सेल्सन और चेन यूफेई, ठीक है, ये दो नाम आप जरूर याद रखिए। <clears throat> चलिए आगे फिर से एक बार खेल से जुड़े हुए जो सवाल हैं ये फिर से आ गए तो फिर से रिवीजन करते हैं। तो याद रखिएगा 2022 इंडोनेशिया मास्टर्स बैडमिंटन टूर्नामेंट में किसने गोल्ड मेडल जीता है? तो चेन यूफेई ने जीता है, चेन यूफेई ने, ठीक है। फिनलैंड पाओ नुर्मी खेलों में जेवलिन थ्रो में दोस्तों गोल्ड मेडल किसने जीता है? तो ये जीता है ओलिवियर हैंड हाईलैंडर ने। किसे? हे लैंडर ने, हे लैंडर ने, ठीक है, हे लैंडर ने। हाल ही में Azerbaijan formula one grand prix किसने जीता? तो मैक्स वर्स्टैपेन ने जीता। खेलो इंडिया खेलो इंडिया यूथ गेम्स में सबसे ज्यादा पदक एक सौ सैंतीस पदक जीता दोस्तों आपके हरियाणा ने। दूसरे नंबर पे महाराष्ट्र है और तीसरे नंबर पे कर्नाटक है। भारत के चौहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने दोस्तों राहुल श्रीवास्तव जी, ठीक है। French open tennis grand slam दोस्तों ईगा स्वियातेक ने जीत लिया है। पुरुष हॉकी एशिया कप में जापान को हरा करके भारत ने ब्रॉन्ज मेडल जीत लिया है। अमित शाह ने किस स्थान पर ओलंपिक परिसर की स्थापना किया? तो ये आपके अहमदाबाद में किया गया। आईएसएसएफ विश्व कप में बताई दिया आपको भारतीय निशानेबाजों ने 33 पदक जीते और पुरुष हॉकी कप जो हो रहा था इसमें भारत ने जापान को हरा करके कांस्य पदक जीता, ठीक है। तो इतने सवाल आपके खेल से थे, इसको आप याद रखेगा। चलिए बढ़िए अगले सवाल पर। लिख रहा I W F youth world championship, क्या यूथ वर्ल्ड चैंपियनशिप में भारत किस भारतीय भारोत्तोलक ने 55 किलोग्राम वर्ग में आ, आ, वर्ग स्पर्धा में गोल्ड मेडल जीता है? किसमें दोस्तों? 55 किलोग्राम वर्ग स्पर्धा में दोस्तों किसने गोल्ड मेडल जीता? तो याद रखिए यहाँ पर सनापति गुरु नायडू का नाम दे रहा है, आकांक्षा किशोर व्यावरे का नाम दे रहा है, विजय प्रजापति का दे रहा है और मीराबाई चानू का। तो मीराबाई चानू दोस्तों इस बार के ओलंपिक में जीता था। बाकी इसके अलावा सिंगापुर वेटलिफ्टिंग जो हुआ था उसमें भी जीता था गोल्ड मेडल वगैरह, ठीक है, लेकिन यहाँ पर इनका नाम नहीं है, ठीक है। बाकी के तीन नाम ने कहीं ना कहीं कोई ना कोई कोई ना कोई पदक जीता है, लेकिन आपसे पूछा है स्पेशली 55 किलोग्राम वर्ग में। क्या पूछा है? 55 किलोग्राम दोस्तों वर्ग में किसने जीता? तो यहाँ पर गोल्ड मेडल जीता दोस्तों किसने? सनापति गुरु नायडू ने जीता, ठीक है। याद रखेगा 55 किलोग्राम वर्ग में किसने जीता दोस्तों? ये सनापति ने जीता है, ठीक है। और आकांक्षा किशोर ब्यावरे ने 40 किलोग्राम वर्ग में जीता है। क्या? 40 किलोग्राम वर्ग में ये महिला है, याद रखेगा ये महिला है, और इन्होंने भी दोस्तों क्या जीता है? गोल्ड मेडल ही जीता है, ठीक है। यहाँ पे पुरुष और महिलाओं दोनों ने गोल्ड मेडल जीता है। पूरा नाम है आकांक्षा किशोर ब्यावरे, ठीक है। और विजय प्रजापति ने दोस्तों दूसरा स्थान हासिल किया, तो इन्होंने रजत पदक पे ही रहे, ठीक है। यहाँ पर जो आपका सही जवाब होगा ये ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा आपका राइट आंसर, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा, अच्छा सवाल है। अब देखिए यही सारी बातें यहाँ भी दिया गया है, आप चाहें तो इसे पढ़ सकते हैं, सारी चीजें यहाँ पर रखी गई हैं। आगे मैं आपको लेकर चलता हूँ, फिर से आइए खेल वाले सवाल का रिवीजन कीजिए। देखिए यही होता है, STUDY91 पे आएंगे तो सवालों को रिपीट खूब कराया जाता है, रिवीजन है एक तरह से आपका, ये रिवीजन डोज है, इससे आपका समय में ज्यादा कम नहीं होता। आप सोचो ना, इतने मतलब आप गिनना कभी 100 से ज्यादा सवाल एक दिन में मैं आपको पढ़ाता हूं, और समय देखना तो एक घंटे का भी समय नहीं लगता, ठीक है, 45 मिनट भी नहीं लगता दोस्तों इन 100 सवालों को पढ़ाने में। तो आप समझो आप रेगुलर बने रहेंगे, आपको चीजें याद हो जाएंगी। करंट अफेयर की बहबाई केवल ये है ना, परीक्षा में फंसना चाहिए और हमको याद होना चाहिए, ये दो चीज लेकर तब पढ़ा करिए, ठीक है। अगर ये दो उद्देश्य में कोई भी एक उद्देश्य नहीं पूरा होता है तो आपका कुछ होने वाला नहीं है। सपोज करो कोई आदमी बहुत अच्छा पढ़ा रहा है, बहुत बढ़िया, और परीक्षा में फंस भी रहा है, लेकिन आप ही को नहीं याद हो रहा है, तो हम कह रहे हैं ऐसे लोगों से पढ़ने का क्या फायदा? आप बताओ, कोई एक फायदा बताओ, है फायदा क्या? या आप पता चला कि कोई आपको याद हो रहा है, आप खूब करंट अफेयर याद करने में लगे और खूब याद भी हो रहा है, लेकिन सामने वाला ऐसा पढ़ा रहा है कि परीक्षा में प्रश्न आ ही नहीं रहा है, तो मुझे बता दो आपके याद करने से फायदा है क्या? कोई फायदा नहीं। जब तक ये दोनों बातें पूरी नहीं होंगी तब तक आपको करंट अफेयर पे बने रहना पड़ेगा और उसी जगह जाके टिकना पड़ेगा। पहली बात, परीक्षा में फंसना चाहिए। दूसरी बात, दूसरी बात आपको याद होना चाहिए, ठीक। अगर ये दो उद्देश्य पूरे हो रहे हैं तब तो समझो पढ़ा जाए। और मुझे लगता है STUDY91 एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर ये दोनों उद्देश्य आपके पूरे हो रहे होंगे, ठीक है। चाहे आप पीसीएस का पेपर उठा के देख लीजिए, चाहे इसके पीछे जो पीटी का पेपर हुआ उसको उठा के देख लीजिए, करंट अफेयर के सवाल आपको यहां से मिल जाएंगे। आगे देखिए लिख रहा है आईडब्ल्यूएफ वर्ल्ड यूथ चैंपियनशिप में किस भारतीय भारोत्तोलक ने 55 किलोग्राम वर्ग में गोल्ड मेडल जीता है? तो सनापति, सेनापति नहीं, सनापति गुरु नायडू नाम है, सनापति गुरु नायडू, ठीक है। इंडोनेशिया मास्टर्स बैडमिंटन में टूर्नामेंट में महिला सिंगल का खिताब किसने जीता? तो नाम क्या दोस्तों इनका? इनका नाम है चेन you Fei. क्या नाम है? चेन यूफेई। आज मुझे भी नहीं याद है, दो दिन में याद हो जाएगा। कब तक नहीं याद होगा ये सवाल, यहां से टलते टलते यहां तक आएगा ना तो सबको याद हो जाएगा। ये एक एक रोंगटे बता देंगे, सोया रहूंगा पूछ देंगे तो भी बता दिया जाएगा। आगे देखिए, फिनलैंड में पावो नुर्मी खेलों में जेवलिन थ्रो में किसने गोल्ड मेडल जीता है? तो नाम है ओलिवियर हेलेंडर। तीसरी बार ये सवाल आ रहा है हमारे सामने, तीसरी बार यह सवाल आ रहा है, क्यों ना याद हो, ओलिवियर हेलेंडर नाम है। हाल ही में Azerbaijan formula one grand prix से यह मैक्स वर्स्टैपेन जीता। खेलो इंडिया यूथ गेम में पहला स्थान हरियाणा का, दूसरा स्थान महाराष्ट्र का और तीसरा स्थान कर्नाटक का है, याद रखेगा, ठीक है। आगे देखिए, भारत के चौहत्तरवें ग्रैंड मास्टर राहुल श्रीवास्तव पी, याद रखेगा, ठीक है, तेलंगाना से हैं। करा French Open tennis grand slam किसने जीता? ईगा स्वितेक, ठीक है, याद रखेगा। पुरुष वहां की एशिया कप किसने जीता है? जापान को हराकर भारत ने कांस्य पदक जीता। अमित शाह ने किस स्थान पर जो है खेल ओलंपिक खेल परिसर की स्थापना कर रहे हैं? तो अहमदाबाद गुजरात में किया जा रहा है। आईएसएसएफ जूनियर विश्व कप में भारतीय निशानेबाजों ने कुल 33 पदक जीता। इतना ही सवाल है ना, बताओ, सारे सवाल आएंगे। ये सभी सवाल आपके परीक्षा पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। हिंदी इंडिविजुअल का बैच दोस्तों आ गया आप सभी के सामने, ठीक है। जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि पहले बैच दोस्तों 1799 का था, ठीक है, और अभी ऑफर प्राइस में दोस्तों ये बैच आपको 1499 में दिया जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, 1499 में इस बैच में दोस्तों टोटल आपको 150 से अधिक क्लासेस दी जा रही हैं और ये 150 की 150 क्लासेस सिर्फ और सिर्फ हिंदी इंडिविजुअल से संबंधित होंगी, जिसमें क्वेश्चन प्रैक्टिस भी कराएगा। आप विश्वास मानिए इस बैच में ना लगभग तीन हजार प्लस, तीन हजार प्लस दोस्तों यहाँ पर क्विज प्रैक्टिस है। सोचो 3000 प्लस दोस्तों क्वेश्चन प्रैक्टिस है। सवाल कहां से आएगा, परीक्षक कौन सी किताब से सवाल बनाएगा, क्या पूछ देगा जो आपके पास नहीं है, ठीक है। तो अगर आप ये बैच ज्वाइन करते हैं ना तो जीरो लेवल से लेकर के एकदम हाई लेवल तक की आपकी तैयारी हो जाती है। इसके अलावा जो हमारा एक दूसरा बैच चल स्टार्ट हुआ दोस्तों, ये यूपी पीटी परीक्षा का दोस्तों बैच लॉन्च हो चुका है। तो आइए एक मौका दीजिए और साथ में जुड़िए ना, फिर देखिए कितना मजा आता है, बहुत मजा आएगा। बस एक मौका ही दीजिए, इससे ज्यादा कुछ नहीं कहेंगे, ठीक है। आगे बढ़िए, लेकिन अब पहली बार भारत यूरोपीय संघ सुरक्षा और रक्षा परामर्श का आयोजन दोस्तों कहां पे किया जा रहा है, ठीक है, बताइए। यूएन और भारत भा, भा, यूएन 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 मत करिए, यूनाइटेड नेशन नहीं है, ये यूरोपियन यूनियन है। क्या है, इसको ईयू बोला जाता है, बार बार यूएन निकलता है, क्या बोलते हैं, यूरोपियन यूनियन है, ईयू बोला जाता है। तो भारत ने ईयू के साथ दोस्तों क्या किया था, एक नौसैनिक अभ्यास भी किया था पिछले साल, ठीक है, 2021 में भारत ने याद रखेगा एक नौसैनिक अभ्यास भी किया था, ठीक है, नौसैनिक, नौसैनिक अभ्यास भी किया था। क्या किसी बच्चे को याद है क्या नाम है इस नौसैनिक अभ्यास का? मैंने पढ़ाया भी था, याद रखेगा। क्या नाम है, यूना रोआ फोर। क्या नाम है, यूनो, यूनो, यूनो रो फोर, ठीक है, यूनो रो फोर याद रखेगा, रो फोर, ठीक है, गलत हो रहा है, ठीक है।
ये देख लीजिएगा ई है शायद, ठीक है, यूनारोब रोब फोर, ठीक है, याद रखिएगा। ये दोस्तों एक नया अभ्यास किया था यूनोरोब फोर, याद रखिएगा किसके साथ किया गया था अभ्यास, तो ये अभ्यास यूरोपियन यूनियन के साथ किया गया था, ठीक है। कहाँ पे किया गया था, कहाँ पे किया गया था, अगर सवाल ये बने तो बताएगा दोस्तों अदन की खाड़ी में किया गया था, अदन की खाड़ी में किया गया था। क्यों किया गया था, तो याद रखिएगा, अगर ये सवाल बने कि क्यों किया गया तो क्या बताएंगे, इसलिए किया गया समुद्री डकैती पर रोक के लिए, ठीक है, जो डकैती होती है कहाँ पर, समुद्र में, ठीक है, उसको रोकने के लिए दोस्तों ये अभ्यास किया गया था। पहली बार दोस्तों भारत यूरोपीय संघ सुरक्षा और रक्षा परामर्श का आयोजन भी किया गया है। नौसैनिक अभ्यास नहीं, बैठ के आयोजन किया गया दोस्तों। ये बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स में इसका आयोजन हुआ है। वहीं आगरा उत्तर प्रदेश की बात कर दें तो हाल ही में दोस्तों आपने पढ़ा होगा कि अमेरिका के रक्षा मंत्रियों के साथ दोस्तों एक बैठक हुई थी, ठीक है, रक्षा सुरक्षा को लेकर के कहां पर, आगरा में हुआ था, तो इसको भी याद रखेगा। मांट्रिच नीदरलैंड मत करेगा, या यू का हेडक्वार्टर, ये यू जहां पहली बार दोस्तों साइन किया गया था वो, वो जगह है, याद रखेगा, ठीक है। और दिल्ली इसका उत्तर तो कतई नहीं होगा, तो इसको याद रखेगा जो अभी मैंने आपको बातें बताई, ठीक है। बाकी की बातें हैं यहाँ पर, हाँ यूरोपीय संघ का मुख्यालय की बात करेंगे तो ब्रुसेल्स में है, जबकि जब इसको साइन किया गया था, यू, यू की स्थापना किया गया था उन्नीस सौ तिरानवे में, तब इसको जो है मॉन्ट्रिच नीदरलैंड में किया गया था। और इसके अध्यक्ष कौन है, तो याद रखिएगा यूरोपीय संघ आयोग के अध्यक्ष कौन है, तो उर्सुला वान डेर लेन है, जबकि यूरोपीय संघ के संसद के अध्यक्ष कौन है, तो रॉबर्ट मेट्सोला है, ठीक है, इसको भी याद रखेगा, यह भी आपके लिए अच्छा पॉइंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल पर आइए दोस्तों। सवाल इवेंट एंड समिट का है। जब कभी कोई इवेंट कहीं पर आयोजित किया जाता है तो ये वाली लिस्ट आपके सामने आती है। तो जरा याद रखेगा कि पहली बार भारत और यूरोपीय संघ की बैठक कहाँ हुई है, तो बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स में हुई है। ये दोस्तों वही जगह है जहां नाटो का मुख्यालय है, ये वही जगह है जहां नाटो का North Atlantic Treaty Organisation, NATO का जहां मुख्यालय है, अट्ठाईस मेंबर हैं दोस्तों इसके, और ईयू भी एक सदस्य है, ठीक है। लेकिन अब बारहवें विश्व व्यापार संगठन का मंत्री स्तरीय सम्मेलन का आयोजन कहां पे किया गया, तो स्विट्जरलैंड की राजधानी जिनेवा में दोस्तों इसका आयोजन किया गया। हाल ही में शीतल षष्ठी पर्व दोस्तों किस राज्य में मनाया गया, तो याद रखिएगा उड़ीसा राज्य में मनाया जाने वाला त्यौहार है शीतल षष्ठी पर्व, ठीक है। और ये भगवान शिव माता पार्वती के विवाह से संबंधित है। हाल ही में life time life style, life time नहीं, life style for the environment movement किसने शुरू किया है, तो ये मूवमेंट स्वयं मोदी जी ने स्टार्ट किया है। अखिल भारतीय आयुर्वेद महासम्मेलन की उनसठवीं बैठक कहां पे हुई, तो याद रखें दोस्तों इसका उद्घाटन किसने किया, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने। राष्ट्रीय शिक्षा मंत्रियों की बैठक दोस्तों का आयोजन कहां पे किया गया, तो इसका आयोजन गुजरात में किया गया। भारत ड्रोन महोत्सव 2022 का आयोजन दोस्तों नई दिल्ली में किया गया है, याद रखेगा। और पांच ड्रोन विश्वविद्यालय भी खोले जा रहे हैं, एक ग्वालियर में, एक स, एक जो है इंदौर में, एक भोपाल में, एक सतना में, एक जबलपुर में। पांच ड्रोन विश्वविद्यालय खोले जा रहे हैं और पांच के पांचों आपके मध्य प्रदेश में हैं। लेकिन आठवीं ब्रिक्स पर्यावरण मंत्रियों की बैठक में किसने भाग लिया, तो हमारे पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव जी ने भाग लिया है। किस केंद्रीय मंत्री ने 19 मई 2022 को आगरा में हुनर हाट के इकतालीसवें संस्करण का उद्घाटन किया? तो मुख्तार अब्बास नकवी ने इसका उद्घाटन किया है। किस देश ने डेफलिक्स 2021 की मेजबानी किया है? तो ब्राजील देश ने इसकी मेजबानी किया, ठीक है। यह हाल फिलहाल के दोस्तों इवेंट से संबंधित सवाल थे जो कहीं ना कहीं आपके परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है। आगे बढ़िए, national e governance service delivery assessment, जिसे हम शॉर्टकट में नेस्डा कहते हैं दोस्तों, तो नेस्डा की रिपोर्ट आया है और इसमें शीर्ष स्थान किस राज्य का है आपको बताना है। तो शीर्ष स्थान दोस्तों यहाँ दिया गया केरल को, ठीक है, याद रखेगा फर्स्ट रैंक दोस्तों याद रखेगा, ठीक है। शीर्ष स्थान किसका है? केरल का है। राज्यों की श्रेणी में अगर राज्यों की बात करेंगे तो इनका स्थान दोस्तों नंबर वन पर है। अगर आप केंद्र शासित प्रदेश की बात करेंगे, केंद्र शासित प्रदेश की बात करेंगे तो दोस्तों यहाँ जम्मू कश्मीर का स्थान है। और अगर आप पूर्वोत्तर की बात करेंगे या पहाड़ी राज्यों की बात करेंगे तो याद रखिएगा वहां पर मेघालय और नागालैंड का नाम है, ठीक है। तो इसको भी याद रखिएगा, ये भी आपके लिए अच्छा सवाल है। तो यहां पर आपका उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? केरल आपका सही जवाब हो जाएगा। नेस्डा 2021 का जो रिपोर्ट आया दोस्तों उसके अनुसार केरल जो है टॉप पर है, ठीक है। इसके अलावा कई सारी श्रेणियां आई हैं, जैसे शेष श्रेणी में बात करेंगे तो भी केरल ऊपर है। उच्चतम सुधार की बात करेंगे दोस्तों तो मेघालय, त्रिपुरा दोस्तों ये उच्चतम रैंकिंग वाले राज्यों में है क्योंकि इनका सुधार बहुत बड़े स्तर पर हुआ है, ठीक है। तो बाकी की चीजें आपको दी गई हैं। नेस्डा में कौन कौन से क्षेत्र शामिल किए जाते हैं? तो कुल सात क्षेत्र हैं। वित्त यानी फिनेंस है, लेबर है यानी श्रम रोजगार है, एजुकेशन यानी शिक्षा है, स्थानीय शासन एवं उपयोगिता सेवाएं हैं, समाज कल्याण है, पर्यावरण है और पर्यटन क्षेत्र है। सात क्षेत्र है दोस्तों, याद रखिएगा, ठीक है। सात क्षेत्र यहाँ पर है तो इसको आप याद <coughs> रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे आ जाइए, अगला देखिए, आगे लिख रहा है सूचकांक। जब कभी रैंकिंग जैसे सवाल बनते हैं तो हम लोग यहाँ पर स्लाइड पढ़ते हैं सूचकांकों से संबंधित। तो जरा देखिए, करा national e governance service delivery assessment यानी नेस्डा 2021 की रिपोर्ट में कौन सा राज्य टॉप पर है? तो केरल राज्य दोस्तों नंबर वन पर है। अंकटाड की विश्व निवेश रिपोर्ट में भारत का स्थान कौन सा है? तो भारत का सातवां स्थान है, ठीक है, सातवां स्थान। पिछले बार दोस्तों आठवां था, एक पायदान भारत ने सुधार किया। हाल ही में जारी पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक में 180 देशों की सूची में भारत का स्थान अंतिम है। 180वां स्थान दोस्तों भारत का है। और याद रखिएगा 180वें नंबर पे दो देश हैं, एक भारत देश है और एक कौन है, नाइजीरिया देश है, ठीक है। भारत और नाइजीरिया ये दो देश हैं किसमें, पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक में नया सूचकांक आया है। नीति आयोग के एसडीजी भारत सूचकांक जो जारी किया गया, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल सूचकांक, ठीक है। तो ये जो जारी किया गया इंडेक्स, इसमें भी केरल दोस्तों टॉप पर है। पहले भी केरल टॉप पर था, फिर से केरल आया है। विश्व आर्थिक मंच यानी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में जारी द्वारा, उसके द्वारा जारी किया गया यात्रा और पर्यटन सूचकांक, इसमें भारत का स्थान 54 है, चौवनवां स्थान है, ठीक है। जबकि लोकतंत्र सूचकांक अभी जारी किया गया था, कौन सा लोकतंत्र सूचकांक जारी किया गया था? इसमें भारत का स्थान छियालीसवां है। क्या है? छियालीसवां स्थान है। लिख रहा है हाल ही में राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण रिपोर्ट ने किस मंत्रालय द्वारा जारी किया गया? तो ये रिपोर्ट एजुकेशन मिनिस्ट्री द्वारा जारी किया गया है, जिसके मंत्री कौन है? तो धर्मेंद्र प्रधान जी हैं। लिख रहा है विश्व वायु शक्ति सूचकांक में के अनुसार दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी वायु शक्ति किसके पास है? भारत के पास है, यानी भारतीय वायुसेना का स्थान नंबर तीन पर है। वायुसेना के अध्यक्ष कौन दोस्तों? तो याद रखेगा विवेक राम चौधरी जी हैं, ये भी याद रखेगा, ठीक है। एयर चीफ मार्शल जो आप बोलते हैं। हाल ही में कौन सा देश जर्मनी को पछाड़कर चौथा सबसे बड़ा वाहन बाजार बन गया है? तो भारत दुनिया का चौथा सबसे बड़ा वाहन बाजार बन गया है। व्यवसाय और डीलरों द्वारा वस्तु एवं सेवा कर पंजीकरण में कौन सा राज्य नंबर वन पर है? यानी जीएसटी रजिस्ट्रेशन में कौन सा राज्य नंबर वन पर है? तो महाराष्ट्र राज्य यहां पर नंबर वन पर है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत का स्थान एक सौ पचासवां है, याद रखेगा। और खुशहाली सूचकांक में, खुशहाली सूचकांक याद रखेगा, खुशहाली सूचकांक में भारत का स्थान एक सौ छियालीसवां है। ये सवाल दोस्तों अभी आपके पीसीएस के परीक्षा में पूछा गया था, ठीक है। तो अच्छे से पढ़े होंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगा और एक एक चीजें आपको याद भी होंगी, ठीक है। चलिए और आगे बढ़िए, अगला सवाल देखिए। अगला लिख रहा है इस्पात स्लैग से निर्मित छह लेन वाली जो राजमार्ग है, जो सड़क है, कहाँ उसका उद्घाटन किया गया? तो जब ये सड़क बन रहा था, बनना शुरू हुआ था, तो भी मैंने आपको बताया था, अब तो फिलहाल उद्घाटन हो रहा है दोस्तों। तो यह सड़क जो है कहाँ बनाई जा रही है? सूरत में, ठीक है। याद रखेगा स्टील स्लैग से निर्मित स्टील के उप उत्पाद होते हैं दोस्तों, उन उत्पाद उन उप उत्पादों से यह सड़क बनाई जा रही है। तो सिक्स लेन दोस्तों ये रोड है, सिक्स लेन याद रखेगा, यह रोड बनकर तैयार हो रहा है दोस्तों, कहां पर? यह सूरत में, ठीक है। एक सवाल और बताना चाहूंगा, अगर आप सूरत की बात कर ही रहे हैं दोस्तों, तो आपको याद होगा जो बुलेट ट्रेन परियोजना चल रही है, जो बुलेट ट्रेन परियोजना है दोस्तों, इस बुलेट ट्रेन परियोजना परियोजना को कहाँ चलाया जा रहा है दोस्तों? तो आपको पता होगा ये ये मुंबई को अहमदाबाद से जोड़ने वाली है, ठीक है। मुंबई को किससे जोड़ने वाली है? अहमदाबाद से जोड़ने वाली है, अहमदाबाद से। और मुंबई और अहमदाबाद के बीच में दोस्तों जो फाइनल किया गया है रेलवे स्टेशन, ठीक है, यहाँ पर दोस्तों एक रेलवे स्टेशन फाइनल किया गया है और वो कौन सा है? ये सूरत रेलवे स्टेशन है, ठीक है। तो इसको भी याद रखेगा, ये भी अच्छा सवाल है। लखनऊ यहाँ पे नहीं उत्तर होगा, इंदौर भी नहीं होगा, लेह भी नहीं होगा, ठीक है। ये तो मैंने ऐसे ही दे दिया। हाँ, लेह इंदौर की बात करेंगे दोस्तों तो गाड़ियों के स्पीड टेस्टिंग के लिए दोस्तों अभी एक रोड यहाँ पे तैयार किया गया था जो लगभग ग्यारह किलोमीटर का था रोड, याद रखेंगे, ठीक है, इंदौर में तैयार किया गया था। आगे देखिए, अच्छा वर्तमान में हमारे केंद्रीय इस्पात मंत्री हैं राम प्रसाद सिंह जी, ठीक है, उन्होंने इसका उद्घाटन किया है, तो इसको भी याद रखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट, ठीक है। चलिए, जब कभी इस तरह के सवाल आते हैं कि भारत में पहली बार या विश्व में पहली बार कौन-कौन सी चीजें यहां पर इंपॉर्टेंट है, तो दोस्तों हम ये वाली स्लाइड अच्छे से पढ़ते हैं, तो जरा इनके बारे में देख लीजिए।
चलिए आगे देखते हैं दोस्तों, ध्यान से पढ़ते चलिए। लिख रहा है इस्पात स्लैग से निर्मित होने वाली जो ये पहली बार छह लेन की एक सड़क बन रही है, कहां बन रही है? तो याद रखेगा सूरत में। ड्रोन नीति को मंजूरी देने वाला दोस्तों ये पहला राज्य कौन है? तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश वो पहला राज्य है जो ड्रोन नीति को मंजूरी दे रहा है। जबकि अभी अलग-अलग बातों के स्वास्थ्य सेवाओं में दोस्तों ड्रोन शुरुआत करने का निर्णय किसने लिया? उत्तराखंड ने लिया। <coughs> ड्रोन मेला का दोस्तों आयोजन अभी लखनऊ में किया गया था, ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा। आपके पांच-पांच ड्रोन विश्वविद्यालय बन रहे हैं, वो आपके मध्य प्रदेश में बन रहे हैं, ग्वालियर, इंदौर, भोपाल, सतना और जबलपुर में, ठीक है। हाल ही में किस देश ने जानवरों के लिए पहला कोविड नाइनटीन वैक्सीन बनाया जिसका नाम है एनकोवैक्स, ठीक है। तो ये वैक्सीन दोस्तों भारत ने लॉन्च किया, ठीक है। लेकिन दुनिया का सबसे कठिन गेम है दोस्तों, वनडे गेम है, एक ही दिन में आपको साइकिलिंग करना है, दौड़ना है, तैराकी भी करनी है, इस तरह के बहुत सारे छोटे-छोटे गेम होते हैं, उन सबको दोस्तों पास करना है। ये आयरन मैन ट्रायथलॉन इसको बोलते हैं। पहली बार दोस्तों किसी भारतीय ने पास किया, या इंडियन रेलवे में काम करते, नाम है श्रेयस जी होसूर, ठीक है, श्रेयस जी होसूर, ठीक है। कहा हाल ही में किस राज्य में देश का पहला लिक्विड मिरर टेलीस्कोप बनाया गया? तो एशिया का दोस्तों ये पहला है, उत्तराखंड के देवस्थल में इस लिक्विड मिरर टेलीस्कोप को बनाया गया। कहां पर? उत्तराखंड के देवस्थल में इसे बनाया गया, ठीक है। कहा भारत का पहला लेवेंडर फेस्टिवल का आयोजन कहां पे किया गया? तो दोस्तों इसका आयोजन किया गया जम्मू कश्मीर के भद्रवाह नामक स्थान पे, ठीक है। लेवेंडर याद रखेगा सुगंधित फूलों की खेती को कहा जाता है, तो ये भी याद रखेगा। हाल ही में भारत की पहली महिला कॉम्बैट एविएटर कौन बनी? तो अभिलाषा बराक जी बनी है। अपना जैव विविधता रजिस्टर रखने वाला पहला राज्य कौन सा है? तो पश्चिम बंगाल है। मंकी पॉक्स के मरीजों के लिए क्वारंटीन अनिवार्य करने वाला पहला राज्य कौन है, पहला देश कौन सा है? तो बेल्जियम देश है। जबकि मंकी पॉक्स का पहला मामला संयुक्त अरब अमीरात में देखा गया था। 5 मई 2022 को पोप फ्रांसिस द्वारा किसे संत घोषित किया गया? तो याद रखेगा देव सहाय पिल्लई को, ठीक है। देव सहाय पिल्लई को पोप फ्रांसिस के द्वारा क्या घोषित किया गया है? संत घोषित किया गया है, इसे भी याद रखेंगे। आगे बढ़िए, अगला लिख रहा है भारत का कौन सा एयरपोर्ट पवन ऊर्जा से चलने वाला पहला एयरपोर्ट बन गया? किससे दोस्तों? पवन ऊर्जा से। आपकी इस बार के पीसीएस परीक्षा में दोस्तों सवाल पूछा था कि सौर ऊर्जा से चलने वाला पहला एयरपोर्ट, ठीक है, सौर ऊर्जा से चलने वाला दोस्तों जो पहला एयरपोर्ट है वो कौन है? याद रखेगा ये कोचिन एयरपोर्ट है, ये आप याद रखेगा। लेकिन यहां सवाल सौर ऊर्जा का नहीं है, ये पवन ऊर्जा का। और ये सवाल देखिए कितना इंपॉर्टेंट है कि पीसीएस की परीक्षा में भी आया हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखेंगे दोस्तों ये छत्रपति शिवाजी इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो आपके मुंबई में स्थित है, याद रखेगा ये भारत का पहला एयरपोर्ट हो गया है जो पवन ऊर्जा से संचालित किया जाएगा, ठीक है। पवन ऊर्जा से जो बिजली पैदा होगी दोस्तों उसको भी यहाँ पे यूज किया जाएगा, याद रखेगा। इसी तरह से इंडियन रेलवे दोस्तों बात करूं मैं, अगर मैं इंडियन रेलवे की बात करूं, इंडियन रेलवे की बात करूं दोस्तों, अभी हमने इंडियन रेलवे में कल ही पढ़ा था कि सौर ऊर्जा से चलने वाला दोस्तों, सौर ऊर्जा से एक प्लांट बनाया गया है चलने वाला, और ये प्लांट दोस्तों जितना भी बिजली पैदा करेगा ये सिर्फ और सिर्फ इंडियन रेलवे को दिया जाएगा। ये प्लांट जो लगा है ये आपके बीना में लगा, बीना पड़ता है दोस्तों मध्य प्रदेश में, ठीक है। और फुल एयर कंडीशन वाला रेलवे स्टेशन अभी कल हम लोगों ने पढ़ा कि बेंगलुरु रेलवे स्टेशन जिसे हम एम विश्वेश्वरैया के नाम से जानते हैं वो है, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका सही जवाब होगा ये छत्रपति शिवाजी महाराज इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, जो पवन ऊर्जा से चलने वाला भारत का पहला एयरपोर्ट हो गया, ठीक है। तो यहाँ आप चीजें पढ़िएगा और देखिएगा, ठीक है। चलिए, भारत में पहली बार या विश्व में पहली बार के सवाल एक बार फिर से आप सभी के सामने हैं, तो ध्यान दीजिए। यहाँ पहला एयरपोर्ट कौन है जो पवन ऊर्जा से चलने जा रहा है? तो छत्रपति शिवाजी महाराज एयरपोर्ट। इस्पात स्लैग से निर्मित जो पहली सड़क है ये कहाँ बनाई जा रही है? सूरत में बनाई जा रही है। ड्रोन नीति लागू करने वाला पहला राज्य कौन है? तो याद रखिएगा हिमाचल प्रदेश है, ठीक है। जानवरों के लिए कोविड नाइन्टीन वैक्सीन बनाया, नाम है एनकोवैक्स, ये भारत ने तैयार किया, ठीक है। दुनिया का सबसे कठिन गेम आयरन मैन ट्रायथलॉन ये अभी पास किया है एक भारतीय ने जिनका नाम है श्रेयस जी होजूर होसूर, ठीक है। किस राज्य में देश का पहला मिरर टेलीस्कोप लगाया गया? तो उत्तराखंड के देवस्थल में लगाया गया। लेवेंडर फेस्टिवल ये जम्मू कश्मीर के भद्रवाह में आयोजित किया गया। भारत की पहली महिला कॉम्बैट एविएटर ये अभिलाषा बराक जी हैं। अपना जैव विविधता रजिस्टर रखने वाला पहला राज्य पश्चिम बंगाल है। मंकी पॉक्स के मरीजों को क्वारंटीन अनिवार्य करने वाला पहला देश बेल्जियम है, जबकि मंकी पॉक्स के मरीजों को कहां सबसे पहले देखा गया? तो संयुक्त अरब अमीरात में देखा गया। इस तरह से दोस्तों अगर आप पढ़ेंगे ना तो सब याद हो जाएगा, कहीं कुछ बाहर नहीं जाएगा। लेकिन आप रिवीजन से भागिए मत। मैं बहुत सारे बच्चों को देखता हूं कि रिवीजन से भागते हैं, भागिए मत। अगर आप भागेंगे तो आपका काम नहीं चलेगा। आगे देखिए आखिरी सवाल लिख रहा है, हरुण इंडिया के अनुसार भारत के सबसे मूल्यवान कंपनी कौन सी है, ठीक है। और इस तरह का सवाल भी दोस्तों इस बार के पीसीएस के परीक्षा में आपसे पूछा था, ठीक है, कि दूसरी सबसे मूल्यवान कंपनी, ठीक है, जहां पे टीसीएस का नाम लिया था, ठीक है। तो याद रखेगा सबसे मूल्यवान कंपनी कौन है दोस्तों, याद रखेगा रिलायंस इंडस्ट्री दोस्तों सबसे मूल्यवान है। दूसरे नंबर पे दोस्तों टाटा कंसल्टेंसी है, तीसरे नंबर पे दोस्तों एचडीएफसी बैंक है, चौथे पे दोस्तों इंफोसिस है, पांचवें की बात करते हैं तो आईसीआईसीआई बैंक है। कौन सा है? आईसीआईसीआई बैंक, ठीक है, ये आपके फिफ्थ नंबर पे है। छठवें पे बात करते हैं तो आपने अडानी ग्रुप के बारे में पढ़ा होगा, ठीक है, अडानी ग्रुप दोस्तों ये सिक्स नंबर पे है। तो इस तरह से आप याद रखेगा, ये हरुण इंडिया के अनुसार है, तो याद रखिएगा रिलायंस इंडस्ट्री ये क्या है दोस्तों, सबसे मूल्यवान भारत की कंपनी है, इसको याद रखेंगे, ठीक है। और ये आप पढ़ लीजिए, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है बरगंडी प्राइवेट हरुण इंडिया ने पाँच सौ अपनी लिस्ट जारी किया है, जिसमें जिसमें अट्ठारह सत्तासी आठ सौ इक्यासी, ठीक है, इसको आप मिला के पढ़िएगा, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, ठीक है, यानी अट्ठारह लाख सत्तासी हजार आठ सौ इक्यासी करोड़ के मूल्य के साथ रिलायंस इंडस्ट्रीज जो है ये भारत की सबसे मूल्यवान कंपनी है। नंबर दो पर टाटा है, नंबर तीन पर एचडीएफसी है, नंबर चार पर इन्फोसिस है, नंबर पाँच पर आईसीआईसीआई बैंक है, नंबर पाँच पर अडानी है, नंबर छः सॉरी हाँ अडानी इसके बाद छः पे, सात पे एयर भारतीय एयरटेल है, आठ पे housing development financial finance corporation है, इसके बाद बजाज फाइनेंस और अंतिम में कोटक महिंद्रा है। तो इसको आप चाहें तो याद याद रख सकते हैं, ये भी आपके लिए काम आ सकता है क्योंकि परीक्षा में दूसरा, तीसरा, चौथा ऐसे कुछ भी पूछ सकता है। चलिए हम एक बार फिर से आगे बढ़ते हैं, सूचकांकों से संबंधित जो सवाल हैं एक बार उसे फिर अपडेट करिए, ठीक है। तो याद रखिएगा हरुण इंडिया के अनुसार भारत की सबसे मूल्यवान कंपनी रिलायंस इंडस्ट्री है, ठीक है। नेस्डा का नाम सुना, उसमें शीर्ष स्थान किसका दोस्तों? ये रैंकिंग आया 2021 वाला, केरल का स्थान पहला है। अंकटाड के विश्व निवेश रिपोर्ट में भारत का स्थान सातवां है। पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक जारी किया गया जिसमें 180 देश थे, अंतिम स्थान भारत को दिया गया है और नाइजीरिया को दिया गया, दोनों का स्थान दोस्तों 180वां है। नीति आयोग ने एसडीजी रैंकिंग जारी किया दोस्तों, इसमें भारत का राज्य जो केरल है वो पहले स्थान पर है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा दोस्तों एक सूचकांक जारी किया गया, यात्रा और पर्यटन सूचकांक, इसमें भारत का स्थान 54 है। राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण का, का रिपोर्ट जो जारी किया गया दोस्तों ये शिक्षा मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया है। भारतीय वायु शक्ति सूचकांक के अनुसार दोस्तों भारतीय वायुसेना दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी वायुसेना है। कौन सा देश जर्मनी को पछाड़ करके सबसे बड़ा वाहन बाजार बन गया है? तीसरा सबसे बड़ा वाहन बाजार भारत बना है जर्मनी को पीछे करके, ठीक है, चौथा बना है, तीसरा नहीं चौथा सबसे बड़ा वाहन बाजार। व्यवसायों और व्यवसाय और डीलरों द्वारा जीएसटी रजिस्ट्रेशन में नंबर वन राज्य कौन सा है? तो महाराष्ट्र राज्य दोस्तों पहले स्थान पर है, इसको भी याद रखेगा, ठीक है। इस तरह से दोस्तों आज का सेशन समाप्त होता है। उम्मीद करता हूं आपको अच्छा लगा होगा। ध्यान दीजिएगा, सामने आपकी परीक्षा अगले महीने लेखपाल की परीक्षा, और ये लेखपाल के लिए सबसे बेहतरीन प्रैक्टिस सेट है। अगर आप पढ़ेंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा, ठीक है। आप मंगाइए, प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करिए। इसके अलावा दोस्तों इसमें मॉडल टेस्ट पेपर भी है और पढ़ने के लिए कंटेंट भी दिए गए हैं, ठीक है। तो आप इसको पढ़िए इत्मीनान से और अपनी तैयारी पूरी कीजिए। ऊपर दोस्तों वीडियो की किताब दिखी दिख रही होगी आपको, इसमें बाई वन गेट वन का ऑफर है, तो आप इसे भी आप हमारे वेबसाइट एप्लीकेशन से परचेज कर सकते हैं, या मार्केट में भी ये किताब अवेलेबल है तो आप अपने नज़दीकी दुकानदार से पूछ करके किताबें मंगा भी सकते हैं, ठीक है, वहां से भी ले सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों super TET, UP TET, Hindi individual की किताब दोस्तों बहुत जल्द आपके सामने हम लोग लेके आ रहे हैं, ठीक है, तो वो किताब भी बहुत जल्द आएगी, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ आज का सेशन समाप्त होता है, मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you so much.